चलिए आज उनके बारे में बाते करते हैं जिनके बारे में कोई ज़ादा बाते नहीं करता जी हाँ, मैं हमारे कंस्ट्रक्शन्स, वर्कर्स और लेबर्स की बाते कर रहा हूँ जो इस सिवल इंडस्ट्री में उतने ही इंपोर्टेंट हैं जितने आप और मैं पर ये वो परदे की पिछे छुपे हुए चेहरे हैं जिनका जिक्र कहीं नहीं होता आपको ये तो जरूर पता होगा कि ताज महल किसने बनवाया है पर असल कारीगर और वर्कर्स बे नाम ही रह जाते हैं अगर मैं इनकी बाते करूँ तो महनत और हार्ड वर्क इनका पेशा है और ये उन कल्पनाओं को हकीकत में बदलने में एक बहुत बड़ी एहम भूमी का निवाते हैं वर्कर्स एन लेबर्स इस सिविल इंडर्श्ट्री परिवार की वो सदस्य हैं जो अपनी कड़ी महनत से किसी भी प्रोजेक्ट को उसके आखरी मुकाम तक पहुचाते हैं ये वो वर्ग है जो किसी लगजरी लाइफ को जीने के लिए नहीं बलकि अपने और अपने परिवार का पेट पालने के लिए दिन और रात महनत करते हैं चाहे जैसी भी परिस्तिती हो इनका काम कभी खत्म नहीं होता दोस्तो करोना महमारी से आप और मैं अच्छी तरह वाकिफ हैं और आपने देखा इस महमारी के चलते जो लॉकडाउन होगा उससे अगर किसी को सबसे जादा परिशानी उठाने पड़ी है तो वो है हमारे माईग्रेंट वरकर्स एंड लेवर्स को COVID-19 के चलते आपने देखा कि किस तरह से वरकर्स एंड लेवर्स दूसरे शहरों में फसे रहे लॉकडाउन की वज़े से उनके पास ना तो काम था ना रहने के लिए घर और ना ही खाने के लिए पैसे कम्प्लीट लॉकडाउन की वज़े से सारी यातरी सेवाएं बंद कर दी गई ताकि ये महमारी फैले ना जिसकी वज़े से प्रवासी मजदूरों को घर वापसी तक का सफर पैदल चल कर ही करना पड़ा पैदल चलने वालों में महिलाएं उनके छोटे छोटे बच्चे तक शामिल थे कितने पहुचे तो कितनों ने रास्तों में ही दम दूर दिया तो किसी ने आत्महत्या तक कर ली भारत सरकार के official website Invest India के अनुसार एक सर्वे में पाया गया कि COVID-19 ने बहुत ही भारी शती पहुचाई है हमारे construction industry को जो इंडिया की second largest रोजगार देने वाली सेक्टर है agriculture sector के बाद construction industry 50 million workers and labors को रोजगार देती है ये workers और labors हमारे देश के वो इस धंब है जिस पे हमारा देश खड़ा है और हम गवा हैं उन highway की तस्वीरों के जो हमारे system की विफलताओं को दर्शाती है और कहती है कि क्या government को इनकी और मदद नहीं करनी चाहिए ये तस्वीरे कुछ सवाल छोड़ जाती है हमारे जहन में कि क्यों ऐसे वक्त में मदद के हाथ नहीं पहुँश पाते इन तक क्यों सिर्फ कुछ सोनू सूच जैसे लोगों को ही इनकी तकलीफे नजर आती है क्या ये जिम्मेदारी शासन प्रसासन की नहीं जो ऐसी महमारी में इनके लिए सही कदम उठा सके ये workers and labors backbone है हमारे देश के एकनॉमी की और जिन हालातों का सामना आज ये कर रहे हैं ये हालाते चीख के कहती हैं कि देश को और करने की जौरत है इनके लिए जो हमारे देश को बनाते और हमारे शहरों को चलाते हैं जो हमारे शहरों का सामना आज ये जो हमारे शहरों को प्राव जो हमारे शहरों को बनाते हैं जो हमारे शहरों का सामना आज ये जो हमारे शहरों को बनाते हैं